अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, I hope कि लास्ट लेक्चर आप लोगों को बहुत अच्छे से समझ आया होगा। आज हम लोग पढ़ेंगे decantation, Deliquescence और इसके साथ साथ डेसिकेशन, राइट। सबसे पहले पहले हम लोग बात करते हैं decantation की। तो decantation का प्रोसेस बहुत ही आसान तरीन है और जब कभी हम लोगों ने लिक्विड को सॉलिड से और सॉलिड को लिक्विड से अलग करना हो तो हम लोग decantation का अमल को मीन अपनाते हैं, राइट। आप लोग कहते हो इसके अंदर सिंपली क्या करते हो कि एक एक कंटेनर को जिसके अंदर सॉलिड और लिक्विड मीन दो फेजेस उसके अंदर रखे हुए हैं, आप लोग सिंपली उस आ, उस कंटेनर को एक जगह पे एक फ्लैट सरफेस के ऊपर उसको रख देते हो। थोड़े टाइम के बाद क्या होता है कि उसके सारे सारे सेडिमेंट्स नीचे बैठ जाएंगे और ऊपर से पानी को आप दूसरे कंटेनर के अंदर उंडेल लेते हो, राइट। यानी कि decanting is a careful process of pouring, यानी कि उंडेल लेना या फ्लो करना लिक्विड को from one container to another, एक एक बर्तन से दूसरे बर्तन के अंदर, यूजुअली लीविंग बिहाइंड सेडिमेंट। और अमूमन आप लोग पीछे छोड़ देते हो सेडिमेंट को, यानी कि ये आपका ये जो पीछे बच जाता है, ठीक है, सॉलिड मटेरियल जो बच जाता है या फेस्ड मटेरियल जो होता है वो बच जाता है। लाइक like आप लोगों ने पहले अपने कंटेनर को एक जगह पे रख दोगे फ्लैट सरफेस पे इत, इतने टाइम के लिए कि आपका सारा सारा सॉलिड जो है सेडिमेंट जो है वो नीचे बैठ जाए। उसके बाद आप इस बर्तन को उठाते हो और दूसरे बर्तन में एक खाली बर्तन के अंदर आप लोग ऊपर का पानी जो है वो अलग कर देते हो, राइट। इसको आप लोग decantation का नाम देते हो। आप लोग कहते हो Probably the simplest method, यानी कि शायद ही की बात है कि ये सबसे आसान तरीन मेथड है सेपरेट करने के लिए, अलग करने के लिए सॉलिड को लिक्विड से या वाइस वर्सा लिक्विड को सॉलिड से, ठीक है। Is a process of decantation, वो decantation का अमल है, which simply means letting the solids down, uh, uh, letting the solids settle to the bottom, जिसका मतलब क्या है कि आसानी के साथ, मतलब आप क्या करते हो कि सॉलिड को इजाज़त दो कि वो नीचे बैठ जाए, बॉटम में बैठ जाए ऑफ the container, बर्तन के, and pouring off the liquid, और आप लोग पोरिंग ऑफ कर लेते हो यानी कि उंडेल लेते हो लिक्विड को। अब आप लोग decantation को कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हो फार्मेसी में, तो आप लोग कहते हो mixture of two immiscible liquid, जब कभी आप लोगों ने दो ना हल होने वाले लिक्विड्स को अलग अलग करना हो तो आप लोग decantation की, की मदद से उनको अलग अलग कर लेते हो, can be separated by decantation. As for example आप लोग बात करते हो अगर आपके पास एक ही कंटेनर के अंदर या एक बीकर के अंदर पानी और ऑयल, वाटर एंड ऑयल मौजूद है, तो क्या होगा कि ये दोनों के दोनों अलग अलग फेजेस हैं, विदाउट एनी इमल्सिफाइंग एजेंट आपस में नहीं मिलेंगे। क्या करोगे कि इसको थोड़े टाइम के लिए सेटल डाउन होने के लिए छोड़ दोगे और उसके बाद क्या करोगे, आराम से उठाओ इसको और पोर ऑफ कर लो दूसरे बर्तन के अंदर, ठीक है, ऊपर वाली लेयर को दूसरे बर्तन के अंदर इसको पोर ऑफ कर लो, राइट। नेक्स्ट थिंग, आप लोग इसको इस्तेमाल करते हो is use to purify solids. अगर आप लोग सॉलिड को खालिश करना चाहो तब भी आप लोग ऐसा कर सकते हो। आप लोग लिक्विड को पोर ऑफ कर लेते हो दूसरे बर्तन में और सेडिमेंट्स आपके पास बच जाएंगे या सॉलिड्स आपके पास खालिश हो जाएंगे। This process is also use to separate the solids from the liquid. बात को रिपीट किया गया है कि आप लोग सॉलिड को अलग करना चाहो अगर लिक्विड में से, तब भी आप लोग इसको इस्तेमाल करते हो।
फिर it is also used in the separation of gels and magmas। अगर आप लोग जेल्स और मैग्मास को अलग अलग करना चाहते हो तब भी आप लोग इसका इस्तेमाल करते हो। यहाँ पर मैग्मास मैग्मास क्या है, ये एक्वा सस्पेंशंस हैं किसी भी इनसॉल्युबल इनऑर्गेनिक ड्रग्स की, ठीक है, जो हल ना होने वाली इनऑर्गेनिक ड्रग्स की एक्वस सस्पेंशंस हैं। और ये जेल्स से मुख्तलिफ कैसे होते हैं कि इसके अंदर मौजूद ये जो पार्टिकल्स हैं, सस्पेंडेड पार्टिकल्स, यानी कि बड़े ठहर जाने वाले पार्टिकल्स जो हैं वो बड़े होते हैं एज़ कम्पेयर टू जेल्स के, यानी कि जेल्स के अंदर जो सस्पेंडेड पार्टिकल्स होंगे वो मैग्मास की निस्बत छोटे होते हैं, ठीक है, वो छोटे होंगे, जबकि जो मैग्मास हैं इनके अंदर सस्पेंडेड पार्टिकल्स बड़े होते हैं, राइट। इसके बाद हम लोग बात करते हैं डीलिक्विसेंस की। डीलिक्विसेंस एक ऐसा अमल है जिसके अंदर क्या होगा कि कोई भी सब्सटेंस अगर अपने इर्द गिर्द के माहौल से, ठीक है, नमी को जज्ब करके अपनी सॉलिड स्टेट को लिक्विड स्टेट में अगर तब्दील कर लेता है, then it will be called as deliquescence। इसको आप लोग डीलिक्विसेंस कहते हो। सिंपली आप कहते हो the process by which a substance absorbs moisture, एक ऐसा अमल जिसके अंदर सब्सटेंस जो है जज्ब कर लेता है मॉइस्चर को, नमी को, फ्रॉम the atmosphere, यानी कि अपने इर्द गिर्द के माहौल से, until it dissolves in the absorbed water, उस टाइम तक जब तक वो हल ना हो जाए उस जज्ब किए हुए पानी के अंदर, एंड फॉर्म अ सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन बना लेता है। एज फॉर एग्जांपल अगर आप लोग बात करते हो कि एक पेट्री डिश के अंदर आप लोग क्रिस्टल्स डाल देते हो, ठीक है, आप लोगों ने क्रिस्टल्स डाल दिए, क्रिस्टल्स अब ये क्या करेंगे, अगर ये अगर तो ये डिलिक्वेसेंट मटेरियल है तो इर्द गिर्द के माहौल से नमी को ये जज्ब कर लेगा, ठीक है, जज्ब करने के बाद ये क्रिस्टल जो हैं ये लिक्विड लिक्विफाई हो जाते हैं, ठीक है, सॉल्यूशन में तब्दील हो जाएंगे। अब कहते हैं it is a chemical process in which any anhydrous compound, यानी कि एक ऐसा कंपाउंड जिसके अंदर कोई पानी का मॉलिक्यूल ना हो, एनहाइड्रस यानी कि नो वाटर, नो वाटर, ऐसा कंपाउंड, ऐसा केमिकल प्रोसेस जिसके अंदर कोई एनहाइड्रस कंपाउंड, जिसके अंदर कोई पानी का मॉलिक्यूल नहीं है, वो कैचेस यानी कि पकड़ लेता है पानी को, कहाँ से, फ्रॉम it's surrounding environment, यानी कि अपने इर्द गिर्द के माहौल से, मतलब कि इर्द गिर्द के एनवायरनमेंट से वो पानी को पकड़ लेगा, जज्ब कर लेगा, and converts itself into hydrated form, और अपने आप को तब्दील कर लेता है पानी वाली सूरत में, ठीक है, पानी वाली शक्ल के अंदर, यानी कि कंटेनिंग वाटर हाइड्रस के अंदर, यानी कि यहाँ पे आप कह सकते हो हाइड्रेटेड फॉर्म, या कहते हैं converted converted itself converts itself into hydrous form, ठीक है, यानी कि हैविंग वाटर वाटर मॉलिक्यूल। ये चीज़ हो गई। अब आप लोग डीलिक्विसेंस को कभी भी हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल के साथ मिक्सअप नहीं करोगे, क्यों? क्योंकि डीलिक्विसेंट मटेरियल जो है वो हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल से मुख्तलिफ होता है। कैसे? कि आप लोग बात करते हो कि डीलिक्विसेंट मटेरियल ऐसा मटेरियल है जो कि हवा से पानी को जज्ब करता है और इतना जज्ब करता है कि उसके अंदर अपना महलूल बना लेता है, सॉल्यूशन बना लेता है, ठीक है।
As for example calcium chloride, magnesium chloride, zinc chloride और N A O H. N A O H को बहुत ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है लैब्स में, ठीक है। आप लोग देखोगे कि एन ए ओ एच का डब्बा अगर खुला रह जाए, ठीक है, तो उसके क्रिस्टल्स क्या होते हैं, उसके पैलेट्स, छोटे छोटे से पैलेट्स जो होंगे वो तब्दील होने लग जाते हैं, यानी कि लिक्विफाई होने लग जाते हैं। इवन अगर आप लोग एन ए ओ एच को वेट करो, यानी कि वज़न करने लगते हो, तो वज़न के दौरान ही वो अपनी हालत को तब्दील करने लगता है, यानी कि सॉलिड से लिक्विड के अंदर तब्दील होने लगता है। नेक्स्ट थिंग आप लोग बात करते हो हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल की। हाइग्रोस्कोपिक मटेरियल यानी कि ये ऐसा मटेरियल होता है जो कि जज्ब करता है हवा से पानी को, ठीक है, लेकिन इतना नहीं कि अपना महलूल बना ले। As for example sugar, sodium chloride, N A C L हो गया, या फिर silica gel. Silica gel is a common example of mean जैसे हम लोगों की ड्रग्स के अंदर जो है समटाइम हमारी लाइक ऑगमेंटन है, कैल्सी है, उनकी डब्बियों के अंदर छोटे छोटे से पैकेट्स होते हैं सिलिका जेल के, ठीक है। तो उसको आप लोग वो वो जो होते हैं वो सिलिका जेल होती है, क्यों इस तरह रखी जाती है, ताकि वो एनवायरनमेंट में से जितनी भी नमी है उसको जज्ब कर ले, राइट राइट। अब हम लोग बात करते हैं एप्लीकेशंस ऑफ डीलिक्विसेंस की कि डीलिक्विसेंस को हम लोग अगर फार्मेसी में इस्तेमाल करें तो कहाँ इस्तेमाल कर सकते हैं। हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं जब कभी अगर हम लोगों ने किसी कंपाउंड में से पानी को रिमूव करना हो, ठीक है, are use to remove the water produced by the chemical reaction. अगर तो कभी किसी केमिकल रिएक्शन के दौरान पानी का मॉलिक्यूल पैदा होता है और हम लोग उसको रिमूव करना चाहते हैं तो वहाँ पर हम लोग डीलिक्विसेंट मटेरियल का इस्तेमाल करते हैं कि वो उस वाटर मॉलिक्यूल को जज्ब कर ले, ठीक है। Then these substances are used to preserve different pharmaceuticals. हम लोग बहुत सारे फार्मास्यूटिकल्स को, यानी कि जो हमारे तैयारशुदा हालतें होती हैं दवा की, उनको अगर हम लोग प्रिजर्व करना चाहें, लंबे अरसे के लिए अगर हम महफूज करना चाहें, तभी हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। करता क्या है कि एज फॉर एग्जांपल आप लोग जानते हैं कि जब कभी आपके कोई भी कोई भी डोजेज फॉर्म है, अगर उसके अंदर नमी मौजूद है तो वो एक मीन जो मॉइस्चर है is the best growth medium for the micro organisms, ठीक है। ये हम लोगों को पता है कि जो भी जिस चीज़ के अंदर नमी मौजूद है तो वो जो नमी है वो एक मीन बेहतरीन ग्रो करने वाला एक एनवायरनमेंट है किसके लिए, हमारे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स के लिए। जिस चीज़ में ज़्यादा नमी होगी वो उतनी ही ज़्यादा जल्दी गल सड़ जाने का उसको खदशा होता है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम उसके अंदर डिलिक्विसेंट मटेरियल्स को ऐड कर देते हैं, या फिर अगर हम लोग कहते हैं कि अगर हमने अपनी दवा को ज़्यादा लंबे अरसे के लिए प्रिजर्व करना है, इनके महफूज करना है, तब हम लोग डिलिक्विसेंट मटीरियल का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट टॉपिक हम लोगों का मीन लास्ट टॉपिक जो है वो डेसिकेशन है। डेसिकेशन आप लोग कहते हो ये एक प्रोसेस है removal of the moisture from something. अगर तो हम लोग किसी भी चीज़ में से मॉइस्चर को रिमूव करना चाहते हैं, यानी कि वो हाइड्रस था, अब हम लोग उसको एनहाइड्रस बनाना चाहते हैं, ठीक है, यानी कि पहले वो हाइड्रस था, उसके अंदर पानी का मॉलिक्यूल मौजूद था और अब हम लोग उसको एनहाइड्रस बनाना चाहते हैं, तो यानी कि बिना पानी पानी के मॉलिक्यूल के, तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग डेसिकेशन के प्रोसेस को इस्तेमाल करते हैं और डेसिकेशन प्रोसेस के अंदर हम लोग desiccator का इस्तेमाल करेंगे।
अच्छा, the process of removal of moisture from the from something, यानी कि किसी भी चीज़ में से मॉइस्चर, नमी को अगर हम लोग रिमूव कर दें, निकाल बाहर करें, तो इस प्रोसेस को आप लोग डेसिकेशन कहते हो। या फिर कहते हो it is a drying process, ये खुश्क करने का अमल है, which is widely used in pharmacy to remove the water from the product, जो बहुत ज़्यादा इस्तेमाल होता है फार्मेसी के अंदर निकाल बाहर करने के लिए पानी को फ्रॉम the product. इसको मुकम्मल करने के लिए के लिए आप लोग desiccator का इस्तेमाल करते हो। desiccator कुछ इस तरह का दिखने का होता है, ठीक है। आप लोग कहते हो ये बना हुआ होता है हैवी ग्लास का, मीन्स बहुत ज़्यादा हैवी होता है। इसके ऊपर ये लिड जो है इसको आप लोग ड्रैग करके उठाते हो, डायरेक्टली ऐसे करके नहीं उठाओगे, ठीक है, ऐसे रखा हुआ है ऐसे करके नहीं उठाते हो, इसको पहले ड्रैग करते हो फिर इसको उठाते हो, ठीक है। ये हैवी ग्लास का बना हुआ होता है, बहुत ज़्यादा भारी होता है, ठीक है। ये लिड हो गया इसका और ये नीचे की चीज़ हो गई। यहाँ पर इस जगह पर आप लोग इस शेल्फ को रखते हो, ठीक है, शेल्फ जिसके अंदर गोल गोल से इस तरह से स्लिट्स बने हुए होंगे, ठीक है, या फिर आप लोग कहते हो सुराख होते हैं। आप इस शेल्फ को उठाकर इसके अंदर रखते हो लाइक this one, और इसके अंदर अब इस इस desiccator में अपना जो भी desiccant है यानी कि खुश्क करने वाला मटेरियल, उसको आप लोग बिलो the shelf रखते हो, नीचे रख देते हो, और अपना जो भी सैंपल है उसको किसी भी पेट्री डिश में डालकर, ठीक है, या फिर आप लोग पेपर डिश बना दो छोटी सी, या पेपर डिश बना लो, आप उसको उठाकर इस शेल्फ के ऊपर रख दोगे, राइट, और इसको आप लोग बंद कर देते हो। अच्छा, अब ये ये जो डेसिकेशन का अमल है ये इस्तेमाल होता है for the removal of small amount of water या moisture from the chemical compound, यानी कि अगर थोड़े से अमाउंट ऑफ वाटर को अगर आपने रिमूव करना हो तभी आप लोग इस्तेमाल करते हो। ऐसा ये नहीं कि आपने गीला कोई सब्सटेंस रख दिया और जब आप चाह रहे हो कि वो खुश्क हो जाए, ऐसा कुछ नहीं होता। अच्छा, अब आप लोग कहते हो desiccator is a heavy glass or plastic container used in practical chemistry for keeping small amounts of materials to dry, यानी कि ये जो है ये हैवी ग्लास यानी कि भारी भरकम ग्लास का या प्लास्टिक का एक मर्तबान है जो कि इस्तेमाल होता है प्रैक्टिकल केमिस्ट्री में, ताकि आप लोग रख सको, मतलब for keeping small amounts of material, यानी कि थोड़ी मिकदार आपके मटेरियल की उसको खुश्क करना चाहते हो तो, ठीक है। The material is placed on a shelf, आप लोग अपने मटेरियल को शेल्फ के ऊपर रख देते हो, and a drying agent is or desiccant such as dry silica gel, और अपना जो ड्राइंग एजेंट है या desiccant है लाइक ड्राई सिलिका जेल जो है इसको आप लोग रख दोगे बिलो the shelf, shelf के नीचे, राइट। ये होगी इसकी प्रोसेसिंग, राइट। अगर अब आप लोग बात करते हो इसकी इसकी एप्लीकेशंस की, तो आप लोग कहते हो इसको कहाँ कहाँ पर इस्तेमाल किया जाता है। बाय यूजिंग मीन्स फार्मेसी में आप लोग कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हो, आप लोग कहते हो by using desiccation the stability of pharmaceutical product enhances. Desiccation को को मतलब कि इस्तेमाल करके हम लोग अपने फार्मास्यूटिकल्स की यानी कि तैयारशुदा हालतें जो होती हैं हमारी दवा की, उसकी स्टेबिलिटी को यानी कि अपनी हालत को बरकरार रखने की मयाद या मुद्दत उसको हम लोग बढ़ा देते हैं, ठीक है, एनहांस कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, राइट।
नेक्स्ट थिंग आप लोग बात करते हो desiccation is a famous process of drying, यानी कि खुश्क करने का ये एक बहुत ही मीन मशहूर प्रोसेस है। और फिर कहते हैं all the hygroscopic drugs are dried through the desiccation process, यानी कि वो तमाम तर ड्रग्स जो कि नमी को जज़्ब कर लेती हैं उसके लिए हम लोग डेसिकेशन के अमल को इस्तेमाल करते हैं, ताकि वो जो ड्रग्स हैं उनमें से जो जो वो जो खुद नमी को जज़्ब कर लेती हैं वो जो है वो नमी हमारा desiccant या फिर हमारा डेसिकेटिंग मटेरियल जो है वो खुद जज़्ब कर ले, ठीक है। फिर for desiccation dry silica gel is used in the is used in the bottles of hygroscopic hygroscopic medicines. हम लोग इस्तेमाल करते हैं डेसिकेशन के लिए ड्राइड सिलिका जेल किसके अंदर, अगर कोई भी हमारे पास हाइग्रोस्कोपिक मेडिसिन है उनके बॉटल्स के अंदर रखने के लिए, बिल्कुल ऐसे जैसे कैल्सी की बॉटल के अंदर या फिर ऑगमेंटन की बॉटल के अंदर छोटी छोटी से पैकेट्स होते हैं सिलिका जेल के। अगर आप लोग मेडिसिन की बात नहीं भी करते तो आप लोग देख तो देखोगे कि आपके शूज़, बैग्स, उनके डब्बों के अंदर छोटे छोटे से पैकेट्स होते हैं जो कि मीन लिखा हुआ होता है, उसके ऊपर मेंशन होता है do not eat या फिर do not open. वो जो छोटे छोटे से पैकेट्स होते हैं वो वो डेजिकेंट्स के होते हैं, यानी कि उसके अंदर सिलिका जेल या फिर और कोई सा भी desiccant मटेरियल मौजूद होता है जो कि हवा में से नमी को जज़्ब कर लेता है, ठीक है। तो हम लोग इसको इस्तेमाल करते हैं फार्मेसी के अंदर। I hope कि आज का लेक्चर आप लोगों को समझ आ गया होगा और अच्छा भी लगा होगा। अगर आप लोगों को लेक्चर समझ में आया है तो काइंडली लाइक this video, और अगर आप लोगों ने अभी तक अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब my channel. और अगर आपने कोई भी क्वेश्चन करना हो तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन कर सकते हैं। Thank you so much.